हेलो एवरीवन, चलिए आज हम एकदम शुद्ध देसी घी बनाते हैं घर पर ही, गाय के दूध से बनाएँगे। आपके पास जिस चीज़ का भी, जैसे भैंस का है या फिर पैकेट वाला है, कोई भी दूध हो चल जाएगा, बहुत बढ़िया बन के तैयार होगा। तो यहाँ आठ दिन की मैंने मलाई इकट्ठी कर ली थी, लगभग डेढ़ से दो किलो मलाई इकट्ठी हो गई थी। एकदम गाढ़ी गाढ़ी से इकट्ठी कर लेना। थोड़ा सा क्या है, दूध भी मैंने डाल दिया था, क्या था, मलाई डाली तो थोड़ा थोड़ा दूध चला गया था, तो नीचे इकट्ठा थोड़ा सा दूध हो गया था। आप चाहो तो छन्नी से छान भी सकते हो, अदरवाइज़ इसको डायरेक्टली हमें कढ़ाई में डालना है। कभी कभी कोई ऐसे ग्राइंडर से ग्राइंड करके भी बनाता है, मतलब मक्खन निकाल के भी बनाता है, उससे बटर मिल्क मतलब मठा भी इकट्ठा हो जाता है। जैसे कभी कढ़ी बनाना या फिर उसका इस्तेमाल कर सकते, पी भी सकते हो उसको, वैसे भी आप बना सकते हो, मतलब मक्खन निकलेगा ग्राइंडर से या फिर मथनी से भा के तो वो निकाल सकते हो, वो भी सेम ही टेस्ट देता है। मैंने ना पहले वही ट्राई किया था, मैंने कहा मैं ट्राई करती हूँ, फिर मैंने मम्मी से पूछा, मम्मी बोली दोनों ही सेम टेस्ट देते हैं, बस उसमें थोड़ी मेहनत ज़्यादा लग जाती है। जैसे किसी को मठा की ज़रूरत पड़ती है, मठा या मही, तो वो उस तरीके से बनाते हैं। तुमको ज़रूरत नहीं है तो तुम एक काम करो, डायरेक्टली ही बना लो। तो आपको मलाई लेना है, सारा कुछ आप चाहो तो छान सकते हो थोड़ा सा, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्टली कढ़ाई में आपको डाल देना है, थोड़ा सा पोंछ लेना, मतलब साफ़ सुथरी कढ़ाई हो, और उसमें डाल के और मीडियम फ्लेम करके ऐसे कंटिन्यूअसली स्टर करते जाना है, कंटिन्यूअसली चलाना है। लगभग मुझे 30 से 45 मिनट लग गए हैं बनाते बनाते। थोड़ा सा ज़्यादा मलाई हो गई थी, मुझे ऐसा लग रहा था, मम्मी बोली थोड़ा सा कम कर लेती तुम, क्योंकि इकट्ठा तुमसे क्या पता बनता है नहीं बनता। मैंने कहा चलो कोशिश तो कर ही लेते हैं। तो इस तरीके से धीरे धीरे स्टर करना है, अपने आप पीलापन आने लगेगा, मतलब ऊपर घी बैठने लगेगा, पीला पीला सा होने लगेगा। इसी तरीके से सभी प्रकार के दूध का मतलब ऐसे ही बनता है। और मैं तो पहली बार ही बना रही थी, एक बार और बनाता था तो उतना अच्छा नहीं बना था। कंटिन्यूसली लेकिन चलाना है ताकि जो गाढ़ा गाढ़ा उसका निकलेगा ना, खुरचन बोलते हैं उसको बुंदेलखंड में, वो नीचे ना लगे, तली में ना लगे। और हमेशा जो कढ़ाई लो या फिर बर्तन कोई भी लो जिसमें घी बनाना हो, वो मोटे तले का हो, तो उसमें घी बहुत अच्छा बनता है। एकदम स्लो टू मीडियम फ्लेम पर आपको कंटिन्यूसली ऐसे चलाते जाना है। हमारा घी अब देखो एकदम से पतला टाइप का होने लगा, अब एकदम से गाढ़ा होने लगेगा। और इस टाइम पर कंटिन्यूसली चलाते जाना है। वैसे हमें बगल वाली आंटी बता रही थी, कह रही थी तुम तो धीमे गैस पे चढ़ा दो, बीच बीच में चलाते रहना, नीचे लगता भी है तो वो खुरचन लगेगा, उसका कोई इस्तेमाल नहीं होता। लेकिन अगर तुमको खाना है या फिर गाय को डालना है तो तुम कंटिन्यूसली चलाते रहो, क्योंकि वो भी खाया जाता। हमारे यहाँ दादी लोग ना शक्कर वगैरह डाल के खाती थी, जो खुरचन निकलता पीछे का, मतलब नीचे का, ये गाढ़ा गाढ़ा होता जाएगा। ये देखिए घी हमारा बन के तैयार होने वाला है। थोड़ी सी टाइम और लगी थी, पाँच मिनट इससे, और हमारा घी बन के तैयार हो गया था। थोड़ा बड़ा बर्तन ले लेना आप, छोटा बर्तन मत लेना, क्योंकि बीच बीच में ना इधर उधर गिरता है तो थोड़ा सा डर रहता है, क्योंकि गर्म घी रहता। और हमारा घी इस तरीके से बन के तैयार हो जाएगा। नीचे जो खुरचन है इसको ठंडा बिल्कुल नहीं करना है, आपको डायरेक्टली ऐसे छान लेना है। कोशिश करना कि गर्म में ही छानो, और फिर एक बार और आप चला के छान सकते हो, जैसे कोई को थोड़ा थोड़ा लगा रहता है ना नीचे कढ़ाई में, हाथ से दबा दबा के या फिर कोई कपड़ा ले लेना जिससे हाथ जले ना, इस तरीके से आपको निकाल लेना है। इस तरीके से मेरा इकट्ठा हो गया, आधा किलो से भी ज़्यादा का घी बन के तैयार हो गया था। ये खुरचन आप रीयूज़ कर सकते हो, ये खोवा टाइप का होता है जिसको आप रोटी के साथ या फिर शक्कर लगा के खा सकते हो। बहुत टेस्टी लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है। ये जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद आप छान लेना, क्योंकि थोड़ा सा ठंडा मौसम चल रहा तो वो गाढ़ा होने लगे, लगा था। और वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और ट्राई करना, बहुत जल्दी बन जाएगा। मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं है इसमें, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं लगी इसलिए मैंने ये तरीका आपको बताया है, क्योंकि मेरी मम्मी समझती है ना कि ये ज़्यादा मेहनत वाला नहीं बना पाएगी, इसको यही बोले तो। बाकी आप बटर मिल्क वाला भी बना सकते हो, वो भी ईजी होता। बाकी वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। कुछ गड़बड़ी की हो तो वो भी बता देना और बटर मिल्क वाला भी मैं वीडियो डाल।